दोस्तो अक्सर जब फायदेमंद चाई के बात आती है तो आप ग्रेन टी का नाम सुनते होंगे मगर क्या आपको पता है कि ग्रेन टी के बज़ाएं रेड टी का सेवन भी आपकी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद हो सकता है Red tea सामाने Green tea के जैसी कड़वी नहीं होती इसलिए इसे वो लोग पी सकते हैं जिने Green tea का स्वात कड़वा लगता है आप red tea कैसे बना सकते हैं और इससे आपको क्या लाब मिलते हैं आइए जानते हैं Red tea बनाने के लिए अनार के ताजे दानों का प्रियोक किया जाता है अनार सिहत के लिए फाइदेमंद होता है ये आप भी जानते होंगे मगर इसकी चाइबी सिहत के लिए बहुत फाइदेमंद होती है अनार में मुख्य रूप से विटामिन A, C, E, Folic Acid और Antioxidant पाए जाते है अनार रक्त में आइरन की कमी को दूर करता है और एनीमिय जैसी बीमारियों से छुटकारा दिलाता है रेट टी बनाने के लिए सबसे पहले दो-तीन कप अनार के बीज ले इन्हें चीनी के साथ मिलाकर ब्राइंडर में अच्छी तरह पीस ले अब इस पेस्ट को किसी जार में भर कर फीज में रख दे ताकि इसका बाद में भी इस्तिमाल कर सके चाई बनाने के लिए एक कप गरम पानी में दो-चमबच पेस्ट मिलाए अगर आपको चीनी से परहेज है तो इसमें शहर्थ मिला सकते हैं आपकी चाई तैयार है कर्मियों में सही खान पान के लिए अनार की चाई को भी अपने आहार में शामिल करना चाहिए इससे पाचन संबंदी समस्याओं में तो आराम मिलता ही है साथ ही इसके नियमित सेवन से धमनिया भी ठीक रहती है गर्भवती महिलाएं जो अनार के चाई का सेवन करती हैं उनका बच्चा हैल्दी और स्वस्थ होता है अनार में ऐसे गुण हैं जो कैंसर से शरीर को बचाते हैं खास्त और पर ब्रेस्ट, प्रोस्टेट और फेफ्रो के कैंसर में अनार की चाय का सेवन करने से बहुत फायदा मिलता है विटामिन C और एंटी आक्सिटेंट तत्तों से भरपूर ये फल हमारी शेरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है एंटी आक्सिटेंट तत्तों की अधिक्ता होने के कारण ये खराब कॉलिस्टेंट को बढ़ने से शुरुवाती दोर में ही रोग देता है इसमें फॉलिक आसिट भी होता है जिससे उच्ची रक्तचाप और एंटीमिया का खत्रा कम होता है हेमोगलोबिन की कमी में अनार का सेवन अच्छा वाना जाता है मगल डाइबटीज की रोगी इसे ना ले